हलो गाईज, वेलकम टू पूरी पढ़ाई, तो आज हम देखेंगे html style attribute का text size कैसे बढ़ा सकते हैं, html style attribute का use करके, तो text size आपको बढ़ाना है, text size के लिए हमारे पास एक tag होता है font size property, the font size property defines the text size of an html element, ठीक है, तो हम font size का use करेंगे, हम पिछली वीडियो में हम देख चु यूज होता है, किसी भी style attributes को लगाने के लिए, तो font size आपका use कर सकते है, font size में हम लिख सकते हैं कि 300% बढ़ाना है आपको, जो कि आपका actual size है, उससे 300% या फिर 100%, 200% या भी करके देखेंगे, example में, और आपका अगर pixels में change करना है, 10 pixels, 1 pixel, 2 pixels, तो ये भी कर सकते हैं, आपके पार different options है, text size को increase करने के लिए, और decrease करने के लिए भी, तो आप ये use कर सकते हैं, ठीक है, तो आपका अभी एक example लेते हैं, notepad में जाते हैं, notepad में आपके style attribute, ये आपका जो starting tag है, उसमें आपको लिखना होगा, ठीक है, अभी आप यहाँपर देख सकते हैं, firstly मैं क्या करत हूँ, इसे 100% ही करता हूँ, मतलब 100% मतलब कि जैसा है, वैसा ही रहेगा, ठीक है न, और यहाँपर 10 pixel लिखते हैं, और इसे हम save करते हैं, save as, html, इसे हम test9.html से save करते हैं, जाकि हमारा html file में convert हो जाए, और इसके बाद हम html example खुलते हैं, तो यहाँपर यह save हो चुका है, html9.html, इसके बाद हम इसे open करेंगे, हाँ, यहाँपर हम देख सकते हैं, this is a heading, this is a paragraph, यह आप देख सकते हैं कि different event, आपका जो size है, वो कम और बढ़ चुका है, अभी हम try करेंगे, इसको कम और बढ़ाने के लिए, इसको हम 20 कर देते हैं, चीक है, और यह 100% है, इसको हम 200% कर सकते हैं, इसको हम save करेंगे, control S से, यह फिर आप यहाँपर save कर सकते हैं, यहाँपर save का option है, इसके बाद आप क्या करेंगे, इसे reload करेंगे पेच को, क्योंकि हमने save कर दिया है, तो हमने इसमें changes देख सकते हैं, देखिए, आप changes देख सकते हैं, कि size इसका increase हो गया है, ठीक है, इसको हम as it is रहन देते हैं इसका क्या करते हैं, हम 400 pixel कर देते हैं, control S करते हैं, और यहाँपर save कर सकते हैं, इसके बाद हम save करने के बाद इससे reload करेंगे, फिर से तो इसका size देखिए, बढ़ गया है, और इसका और ज़्यादा आपको size बढ़ाना है, तो 800 भी कर सकते हैं, इसे, control S से save कर दिया है, अब इसे reload करेंगे यह देखिए तो वो depend करेगा आपके html documents पे कि आपकी क्या requirements है उसके साबसे आप font का size उपर नीचे कर सकते हैं, pixel में भी change कर सकते हैं, फिर percentage में भी change कर सकते हैं, so thank you guys, meet me on our next video, तब तक के लिए good bye. Your feedback is valuable for all, so please comment, like and share with your friends, thank you.